Welcome to Info6. आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा आप SBI Credit Card से कैसे लोन ले सकते हो। ये जो फीचर्स है SBI Credit Card का, इसको कहते हैं EnCash। तो ये ऑफर प्री अप्रूव मिलता है। अगर आपको मिलता है तो आप SBI Credit Card से इजीली लोन ले सकते हो। एंड ये जो मनी है इसको आप बैंक पे ट्रांसफ़र कर सकते हो। ये मनी आपके जो टोटल क्रेडिट लिमिट है उससे ज़्यादा भी हो सकता है एंड टोटल आपका जितना क्रेडिट लिमिट है उतना भी हो सकता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक ईयर से लेके थ्री इयर्स तक का आपको लोन मिल सकता है। एंड ये पूरी तरह से प्री अप्रूव्ड है। इसके लिए आपको किसी भी डॉक्यूमेंट देने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप पहले से sbi card के कस्टमर हो एंड आपको EnCash का फैसिलिटी प्री अप्रूव मिलता है तो इजीली विदाउट एनी डॉक्यूमेंट ये मनी आपको मिल जाएगा 48 आवर्स के अंदर। तो यहाँ पे sbi card का जो वेबसाइट है सारे डिटेल्स पे लिखा है। तो इस फीचर्स को आप कैसे ले सकते हो इसको मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाऊंगा आज। तो यहाँ पे जो S B I card dot com है इस पे मैंने लॉगिन कर लिया है। आज मैं यहाँ से आपको लोन लेके ही दिखाऊंगा। तो यहाँ पे देखिए टोटल जो कार्ड का लिमिट है आप देख सकते हो, लेकिन इससे ज़्यादा का अमाउंट यहाँ पे प्री अप्रूव्ड मिला है। यहाँ पे आप देख सकते हो एक ऑप्शन है बेनिफिट लिख के, तो ये जो बेनिफिट है यहाँ पे क्लिक करना होगा। बेनिफिट के नीचे एक ऑप्शन है EnCash, तो EnCash पे क्लिक करने पर आपको दिख जाएगा आपका कितना प्री अप्रूव ऑफर है। ये जो EnCash का ऑप्शन है ये तब भी आएगा जब आपको प्री अप्रूव ऑफर आएगा। अगर प्री अप्रूव ऑफर नहीं आता है तब ये EnCash का जो लिंक है ये नहीं शो करेगा। तो यहाँ पे प्री अप्रूव है तो इसीलिए यहाँ पे दिखा रहा है EnCash। इसको आप ऑफर सेक्शन पे भी चेक कर सकते हो। यहाँ पे नीचे आप देख सकते हो लिखा है जो लोन अमाउंट है two lakh fourteen thousand and interest rate आप देख सकते हो फिफ्टीन डॉट सेवन फाइव। इसको आप अप टू थर्टी सिक्स मंथ तक के लिए ले सकते हो। तो चलिए अभी मैं आपको लेके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे जो ऑफर सेक्शन है यहाँ भी आपको दिख जाएगा। आप चाहो तो ऑफर सेक्शन पे भी क्लिक करके देख सकते हो, बेनिफिट सेक्शन पे भी क्लिक करके देख सकते हो। बेनिफिट सेक्शन में अगर EnCash का जो ऑप्शन है ये आ रहा है तब भी प्री अप्रूव ऑफर मिला है, अगर नहीं दिखा रहा है तो नहीं है ऑफर। तो जब ऑफर आएगा तब आप ले सकते हो। तो चलिए यहाँ पे देखिए मैंने क्लिक कर दिया EnCash का जो ऑप्शन है। तो यहाँ पे लिखा है कितने दिन तक ये ऑफ़र वैलिड है एंड इसको लेने के लिए step by step सारा प्रोसेस। तो चलिए अभी यहाँ से ले लेते हैं। यहाँ पे देखिए step by step बहुत सारे ऑप्शन है। यहाँ पे देखिए सिलेक्ट your offer, तो नीचे जो सिलेक्ट your offer option है यहाँ पे क्लिक करना होगा। तो इसको आप जो SBI का ऐप है वहाँ से भी ले सकते हो, लेकिन मैंने जो वेब वर्सन है एस का नेट बैंकिंग मतलब S B I card dot com, वहाँ पे लॉगिन करके दिखा रहा हूँ आपको। एस बी आई का जो नेट बैंकिंग है वहाँ पे आपको ये नहीं दिखेगा, लेकिन S B I card dot com जो वेबसाइट है वहाँ पे आपको लॉगिन करना होगा। देन आप देख सकते हो यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए सिलेक्ट your offer, तो यहाँ पे देखिए twelve month and twenty four month, thirty six month. तो ट्वेल्व मंथ पे कितना इंटरेस्ट रेट है, कितना ई एम आई पे करना होगा, कितना प्रोसेसिंग फ़ी लगेगा, सब कुछ यहाँ पे है। तो यहाँ पे चलिए मैंने थर्टी सिक्स मंथ सेलेक्ट कर दिया है। थर्टी सिक्स मंथ पे जो इंटरेस्ट रेट है वो भी आप देख सकते हो, सेम इंटरेस्ट रेट। लेकिन इंटरेस्ट रेट सबको अलग अलग मिलता है, किसी को ज़्यादा इंटरेस्ट रेट पे करना पड़ता है, किसी को कम। तो आप चेक कर लीजिए आपको कितना इंटरेस्ट रेट शो कर रहा है। तो यहाँ पे देखिए मैक्सिमम अमाउंट यहाँ पे two lakh fourteen thousand available है। आपको इससे ज़्यादा भी मिल सकता है, इससे कम भी मिल सकता है। इस कार्ड का जो लिमिट है वो है एक लाख नाइनटीन थाउजेंड, लेकिन यहाँ पे कार्ड के लिमिट से ज़्यादा अमाउंट का लोन मिल रहा है। तो आपको कार्ड के लिमिट से ज़्यादा अमाउंट का भी मिल सकता है एंड कार्ड के जो लिमिट है उससे कम अमाउंट का भी मिल सकता है। तो चलिए यहाँ पे जितना अमाउंट मिल रहा है उतना डाल देते हैं। एंड यहाँ पे देखिए दो लाख चौदह में यहाँ पे देखिए ई एम आई टोटल कितना आएगा एंड प्रोसेसिंग फ़ी कितना आएगा वो यहाँ पे शो करेगा अभी। तो प्रोसेसिंग हो रहा है यहाँ पे अभी देखिए seven thousand four hundred ninety seven dot twenty two पैसा। यहाँ पे देखिए प्रोसेसिंग फ़ी थ्री थाउजेंड दिखा रहा है एंड इंटरेस्ट रेट भी आप देख सकते हो यहाँ पे। तो यहाँ पे सारे ऑप्शन शो कर रहा है। तो इसको लेने के लिए दोनों ऑप्शन है। आप ये जो मनी है इसको आप बैंक पे ट्रांसफ़र कर सकते हो एंड आप इसको चेक पे भी ले सकते हो। लेकिन यहाँ पे दोनों ऑप्शन है, आप देख सकते हो। अगर आप बैंक पे लेना चाहते हो तो name, bank account number and IFSC code देना है, देन बैंक का जो डिटेल्स है वो आ जाएगा। लेकिन अगर आपके नाम पे sbi card है तो आप आपके नाम पे ही ये लोन ले सकते हो, दूसरे के बैंक अकाउंट पे ये लोन आप नहीं ट्रांसफ़र कर सकते हो। जिसके नाम पे अकाउंट होगा उसी को ही ये ऑफर मिलेगा। एंड आप चाहो तो चेक पे भी ले सकते हो पेमेंट। तो चलिए यहाँ पे सारे जो डिटेल्स है वो सारे सब कुछ दे देता है। उसके बाद ये जो सेकेंड स्टेप है ये कंप्लीट होने के बाद थर्ड स्टेप पे चला जाएगा। थर्ड स्टेप पे कुछ डिटेल्स फिलअप करना है। देन यहाँ पे 48 आवर्स लगेगा। 48 आवर्स के अंदर मनी बैंक पे ट्रांसफ़र हो जाएगा।
तो यहाँ पे चलिए सारे डिटेल्स को फिलअप कर देता है। तो मैंने यहाँ पे फिलअप कर दिया है। यहाँ पे देखिए टोटल जो अमाउंट है दिखा रहा है, टेन ईयर मतलब कितने दिन के लिए, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितने दिन के लिए, एंड डी एम आई कितना कटेगा, साथ में प्रोसेसिंग फ़ी कितना, सब कुछ यहाँ पे दिखा रहा है। तो इसको आपको वेरीफाई करना है, उसके बाद I agree पे क्लिक करना है। देन देखिए यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है, यहाँ पे एक मैसेज आ चुका है, साथ में यहाँ पे सर्विस रिक्वेस्ट नंबर भी मिला है। अगर आपके अकाउंट में 48 आवर्स के अंदर मनी नहीं आया है तो आप कस्टमर केयर पे कॉल करके स्टेटस चेक कर सकते हो, लेकिन 48 आवर्स के पहले ये मनी आ जाता है अकाउंट पे। एंड ये बहुत ही बढ़िया फैसिलिटी है, क्योंकि SBI card में यहाँ पे 15% ठीक ठाक इंटरेस्ट रेट है, क्योंकि बहुत सारे जो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी होता है वहाँ पे इंटरेस्ट रेट 20% से ज़्यादा हो जाता है, लेकिन यहाँ पे 15% ठीक ठाक है। बहुत सारे बैंक पे तो 12% 11% पे भी मिलता है पर्सनल लोन। तो ये भी ऑप्शन बहुत ही बढ़िया है, आप ले सकते हो क्रेडिट कार्ड से लोन। बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रेट नहीं है यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे इंटरेस्ट रेट सबको अलग-अलग मिलता है। अगर आपको और भी कुछ जानकारी चाहिए तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट पे बता सकते हो, कुछ भी प्रॉब्लम हो रहा है तो। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। इस तरह का और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारा चैनल Info6 को सब्सक्राइब कीजिए एंड इस वीडियो को ज़रूर लाइक एंड शेयर कीजिए।